Hello friends, welcome to Step Up IAS and we are going to start our news analysis. But first of all, Step Up IAS team की तरफ से आप लोगों को हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। तो आज छुट्टी का दिन है, एंजॉय कीजिए, बट थोड़ा सा समय निकाल के थोड़ी सी पढ़ाई भी ज़रूरी है। तो चलिए Current Affairs का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। और नेशनल एनर्जी स्टोरेज मिशन है हमारा आज का पहला न्यूज़, NESM। देखिए इसमें इस मिशन को लॉन्च किया गया है अभी ministry of new and renewable energy के द्वारा। तो एक ड्राफ्ट को प्रपोज किया गया है कि किस बेसिस पर ये मिशन को लॉन्च किया जाना चाहिए। इसके लिए एक्सपर्ट कमेटी बिठाई गई है and the objective is to strive for leadership in energy storage sector. तो एनर्जी स्टोरेज सेक्टर यानी कि जितनी भी चीज़ें होती हैं एनर्जी कंजम्पशन को लेकर के, मैन्युफैक्चरिंग, डिप्लॉयमेंट, इनोवेशंस, इन सभी का ध्यान रखा जाएगा और इसी के लिए ये एक्सपर्ट कमेटी काम कर रही है। तो नेशनल एनर्जी स्टोरेज मिशन क्या होता है इसको ध्यान में रखेंगे। इसमें नीति आयोग और रॉक माउंटेन इंस्टीट्यूट है जिन्होंने एक जॉइंट रिपोर्ट भी पब्लिश किया है एनर्जी स्टोरेज मिशन के ऊपर और प्रॉपर सॉल्यूशंस और अप्रोचेस भी बताए हैं कि क्या ग्रोथ हम कैसे लेके आ सकते हैं या फिर सप्लाई को कैसे और बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा और कई फैक्टर्स इन पर उन्होंने काम किया है। And energy storage is one of the most crucial and critical component of India energy infrastructure strategy. बिल्कुल सही बात है कि जो एनर्जी का स्ट्रक्चर है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल और क्रिटिकल। तो कुछ की एरियाज़ की भी बात की है, जैसे कि integrating renewable energy with distribution and transmission grid, setting rural microgrids. तो ये सारे स्ट्रक्चर जिनकी उन्होंने बात की है रिपोर्ट के दौरान। तो इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि क्या होता है एनर्जी स्टोरेज मिशन और इसमें नीति आयोग की भी भूमिका है, ये भी याद रखेंगे। अगला न्यूज़ है राजस्थान के बारे में। राजस्थान पहला ऐसा स्टेट बनने जा रहा है जिसने अपने यहाँ पे नेशनल पॉलिसी फॉर बायोफ्यूल को इम्प्लीमेंट किया है। ठीक है, मई 2018 में इसको लॉन्च किया गया राजस्थान में, इस वजह से ये न्यूज़ में है। तो अब नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी है क्या क्या, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा हमारे लिए जानना। तो इसमें आपको पता होना चाहिए कि बायोफ्यूल पे हम तीन जनरेशन तक जा चुके हैं, first generation, second generation and third generations. तो हर जनरेशन में अलग-अलग चीज़ों से बायोफ्यूल के प्रोडक्शन की बात की गई है और अब हम फोर्थ जनरेशन पर सारे जनरेशन में अलग-अलग चीज़ों से प्रोडक्शन किया जा रहा है बायोफ्यूल्स का। ठीक है, हालांकि इस पे बहुत अपनी एक अलग न्यूज़ है, कहाँ पर फर्स्ट प्लांट लगा है और क्या-क्या चीज़ें हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं इसमें, याद रखिएगा। राजस्थान ऐसा पहला राज्य बन गया है जहाँ पर बायोफ्यूल पॉलिसी को पूरी तरीके से इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। तो इसका अगर हम ऑब्जेक्टिव देखना चाहें तो क्या हो सकता है। सबसे पहली चीज़, जो ऑयल इम्पोर्ट है उसको कहीं ना कहीं सब्सटीट्यूट करेगा, रिड्यूस करेगा। अगर हम इंडिया में बायोफ्यूल का प्रोडक्शन करते हैं तो इसका हेल्प फार्मर्स को भी मिलेगा और साथ ही साथ अगर इकोनॉमिकली देखें तो ऑयल इंपोर्ट का सब्सटीट्यूशन हो पाएगा, रिडक्शन हो पाएगा कंट्री में, ठीक है। और नेक्स्ट न्यूज़ है अब फतेह मोबीन, इसको हम ब्राइट कंकर भी बोल सकते हैं। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये क्या है, तो it is nothing but the short range ballistic missile, ठीक है। इंडिया का नहीं है, याद रखिएगा, लेकिन ईरान का है। ईरान ने अभी रिसेंटली इसको टेस्ट फायर किया है, इस वजह से ये न्यूज़ में आया फतेह मोबीन। पूछा जा सकता है कि ये क्या है, तो it is a short range ballistic missile. ये कैपेबल है लैंड और सी दोनों से ही टारगेट को स्ट्राइक करने में, ठीक है। एंड, uh, इसका अगर कैपेबिलिटी देखें तो 100 टू 500 किलोमीटर तक इसकी रेंज होगी। इसके अलावा इसको पूरी तरीके से ईरान में ही डेवलप किया गया है, यानी किसी और का असिस्टेंस नहीं। अगर एग्जाम में आता है कि क्या इंडिया ने इसमें हेल्प किया तो ऐसा कुछ भी नहीं है, कम्प्लीटली ईरान का ये, अ, बनाया हुआ मिसाइल है। और, अ, इसको स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज पर टेस्ट फायर किया गया था, बट स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज हमारे लिए भी इंपॉर्टेंट है स्ट्रेटेजिकली। तो देखिए ये लोकेशन है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज का, ये गल्फ ऑफ ओमान का रीजन है, कन्फ्यूजन होता है यहाँ पर। ये ऊपर की तरफ गल्फ ऑफ ओमान है और इसके यहाँ नीचे की साइड जाएंगे तो गल्फ ऑफ अडैन है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान के बीच में आता है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, और कहाँ पर है, ईरान के पास है, ठीक है। यहीं पर हमारा एक पोर्ट भी है चाबहार, तो याद रखना है ईरान में चाबहार पोर्ट है और पाकिस्तान में ग्वादार पोर्ट है। ग्वादार में चाइना ने उसको डेवलप किया है, चाइना का इंटरेस्ट है, और चाबहार पोर्ट में इंडिया का कंप्लीट इंटरेस्ट है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, याद रखिए। इसके अलावा इन कंट्रीज़ का भी नाम याद रखिए, कौन-कौन सी कंट्रीज़ हैं यहाँ पर, ईरान, ओमान, सऊदी अरेबिया और यूएई। तो ये लोकेशन ज़रूर याद रखें। और अब अगले न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं, वाटर एरोड्रम। वाटर एरोड्रम क्या है, देखिए सिविल एविएशन मिनिस्ट्री ने अभी इस प्रपोजल को लॉन्च किया है और इसमें इस एरोड्रम को सेटअप किया जा रहा है कंट्री में। कुछ पर्टिकुलर लोकेशंस को चुना गया है, 5 स्टेट को अभी चुना गया है, जैसे उड़ीसा, गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और असम, जहां पर डेवलपमेंट किया जाएगा इन वाटर एरोड्रम्स का, ठीक है। फर्स्ट फेज में इसको चिल्का लेक, साबरमती रिवर और, अ, सरदार सरोवर डैम पर प्लेस किया जा रहा है। लेकिन यहाँ पर अगर, अगर Environment के पर्सपेक्टिव से देखें तो चिल्का लेक से ऐसी कुछ बातें आ रही हैं कि एनवायरमेंटलिस्ट जो हैं वो मना कर रहे हैं इस, अ, प्रोजेक्ट को वहाँ पर लगाने से। Aerodrome is the location from which aircraft flight operations take place, regarding the weather they involve air cargo and the passengers. तो ये प्रोजेक्ट होगा पूरा जो कि एयर फ्लाइट से जुड़ा हुआ होगा और अभी कुछ स्टेट है जिसको कि चुना गया है इसके लिए। These water aerodromes will be set up near tourist locations and place of religious importances. तो उसके अकॉर्डिंगली ही प्लेसेस को चुना जा रहा है। तो ये इंपॉर्टेंट बातें हैं, इसको याद रखिएगा। और अब इंस्टीट्यूशन इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। न्यू बैच को लॉन्च किया गया है Hindi medium as well as English medium में। तो अगर कोई फाउंडेशन कोर्स को ज्वाइन करना चाहता हो तो वो हमें कॉल करें इन नंबर्स पर। इसके अलावा पर्सनल गाइडेंस की सुविधा है, जैसा कि आप जानते हैं, online as well as offline. तो इसमें टाइम मैनेजमेंट की डायरी, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस, इन सारी चीज़ों की मदद से आपको ट्रेनिंग दी जाती है एक मेंटोर के माध्यम से। ठीक है, डिटेल्स जानने के लिए आप कॉल करें, फीस स्ट्रक्चर वगैरह आपको कॉल पर बता दी जाएगी। तो thank you, thank you very much and once again wish you a very happy Independence Day. Enjoy yourself.